शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
इंस्पेक्टर साहब, आप कहेंगे तो आपके लिए भी एक बैग भेज दूंगा।
नहीं हो सकती है शादी।
चुप हो जाओ। तुम कौन होते हो ये शादी रोकने वाले?
ये शुभ कार्य शुभ घड़ी में हुआ है।
मंगलम सिद्धि विनायक, मंगलम भगवान विष्णु, मंगलम गरुड़ध्वजा, मंगलम पुंडरीकाक्ष।
दोस्तों, भगवान की पूजा से हम स्वर्ग तो पा सकते हैं, लेकिन इलेक्शन नहीं जीत सकते। आप जनता जनार्दन के पास जाइए और धुआंधार प्रचार कीजिए, और जिस तरह भगवान को कीर्तनों से रिझाते हैं, बिल्कुल उसी तरह जनता को अपने भाषणों से मनाइए, और अगर नहीं माने तो दारू का प्रसाद चढ़ाइए, नोटों से उनकी आरती कीजिए, और फिर देखिए कि इलेक्शन में हमारी कितनी शानदार जीत होती है।
किशन चंद जी, हम कुछ भी कर लें, वार्ड नंबर 11 हनुमान चौक का इलाका हम नहीं जीत सकते।
नहीं सिर्फ बेवकूफों की डिक्शनरी में लिखा होता है भक्ति प्रसाद।
डैडी ये ठीक कह रहे हैं, वो एरिया स्वराज पार्टी का गढ़ है, वहां के लोग उसी पार्टी को वोट देंगे।
तेजा बेटे, जहां लालच की राजनीति नहीं चलती वहां आतंक की रणनीति चलानी पड़ती है। संग्राम उस इलाके में इतना आतंक फैला दो कि लोगों को लगे कि अगर उन्होंने स्वराज पार्टी का नाम भी लिया तो उनकी जबान चल जाएगी, और अगर वोट दिया तो जान चली जाएगी।
जी,
इलेक्शन के दिन मौत के फरिश्ते बनकर तुम लोग उस इलाके में छाए रहना।
समझ गया।
शांति शांति, शांत हो जाइए।
मुझे मत मारो, मुझे छोड़ दो। नहीं। इंस्पेक्टर, तुम जानते हो तुमने किस पर हाथ उठाया है? मैं किशन चंद जी का दायां हाथ हूं।
तुम दायां नहीं बायां हाथ हो, जिससे कंधा काम किया जाता है।
ले जाओ इसे। आप लोग बगैर किसी डर के जिसे चाहे वोट दे सकते हैं।
बेटा, तुमने सही वक्त पर आकर हम सब पर बहुत बड़ा उपकार किया है।
कानून की रक्षा करना तो मेरा फर्ज है अंकल।
तुमने कानून की नहीं बल्कि आम जनता के अधिकारों की भी रक्षा की है। तुम्हारी तरह हर ऑफिसर अपनी ड्यूटी पूरी तरह अंजाम दे तो यहाँ गुंडों के राज के बजाय जनता का राज हो जाएगा।
एक विशेष सूचना, महानगर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के इलेक्शन में श्री कृष्णचंद्र चोपड़ा की आदर्श पार्टी 2/3 सीटों से विजयी घोषित कर दी गई है। श्री कृष्णचंद्र चोपड़ा सर्वसम्मति से महानगर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के मेयर चुन लिए गए हैं।
मेयर किशन चंद जिंदाबाद, मेयर किशन चंद जिंदाबाद, मेयर किशन चंद
दोस्तों दोस्तों दोस्तों, इलेक्शन से पहले हमारा नारा था, मिलकर लड़ेंगे मिलकर जीतेंगे।
मेयर साहब, मैंने अपने वार्ड में इलेक्शन के लिए 2 लाख रुपए खर्च किए हैं।
ओहो, फिक्र मत कीजिए, आपको कॉरपोरेशंस के तमाम स्कूल्स के टीचर्स को अपॉइंट करने का हक दे दिया जाएगा और आप हर टीचर से 5000 रुपए वसूल करेंगे।
मेयर साहब, मेरा क्या होगा?
आपको शहर की तमाम स्ट्रीट लाइट्स का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाएगा।
आप ऐसा कीजिए, पहले सारी पुरानी लाइटें तोड़ दीजिए, उसके बाद नई लाइटें लगा दीजिए।
किशन चंद जी, कहीं ऐसा ना हो कि दूध मलाई सब बढ़ जाए और मेरे हिस्से में सिर्फ खुरचन रह जाए।
घबराओ नहीं भक्ति प्रसाद, अपने वार्ड में तुम्हें देसी दारू की दुकान खोलने का लाइसेंस मिल जाएगा।
धन्यवाद धन्यवाद किशन चंद जी की।
दारू का अड्डा नहीं खुलेगा, नहीं खुलेगा, नहीं खुलेगा। दारू का अड्डा नहीं खुलेगा, नहीं खुलेगा, नहीं खुलेगा।
खामोश! तुम कौन होते हो रोकने वाले?
अरे भाई, इनके पास लाइसेंस है।
हाँ मालूम है लाइसेंस है। तुम अपने आदमियों को कहीं का भी लाइसेंस दे सकते हो इसलिए कि तुम्हारे पास पावर है।
और तुम्हारे पास पावर नहीं है इसीलिए तुम चिल्ला रहे हो।
नहीं, मैं उन गरीबों के लिए चिल्ला रहा हूं जिनकी बची कुची शांति को भी तुम खत्म कर देना चाहते हो।
आप तो उल्टी टोपी पहना रहे हैं।
दारू का अड्डा बंद करो वरना अंजाम बुरा होगा।
शट अप! हम अपना अंजाम खुद अपने हाथों से लिखते हैं। कान खोल कर सुन लो, ये दारू का अड्डा यहाँ खुल कर रहेगा।
नहीं, यह दारू का अड्डा नहीं खुलेगा।
अरे क्या देखते हो, मारो इनको, मारो
मारो इन लोगों को, धक्के दो, बाहर निकालो।
Stop it! I say stop it!
Uncle ये क्या झगड़ा है?
सुनील, ये भक्ति प्रसाद गरीबों की बस्ती में दारू का अड्डा खोल रहा है।
इंस्पेक्टर, इनके पास लाइसेंस है, इसके बावजूद भी ये जबरदस्ती यहाँ फसाद खड़ा करना चाहते हैं। लाइसेंस दिखा दो।
देखिए साहब, ये देखिए, ये लाइसेंस देखिए।
ये कानून की आड़ लेकर यहाँ भूख और तबाही लाना चाहते हैं। हम यहाँ दारू का अड्डा खोलने नहीं देंगे।
अंकल, ये जो भी कर रहे हैं गैर कानूनी नहीं है। इनके पास लाइसेंस है, आपको इन्हें रोकने का कोई हक नहीं।
क्या तुम भी इनकी तरफ से बोलने लग गए?
मैं सिर्फ कानून की तरफ से बोलता हूँ और कानून की रक्षा करता हूँ, जो मेरा फर्ज है। आपसे भी मेरी सलाह है कि आप भी कानून मत तोड़िए।
अरे सेवक राम, कब आए तुम?
जब भगवान कृष्ण अर्जुन को गीता सुना रहे थे तब आया।
अच्छा, तो आपने भी गीता सुनी?
बिल्कुल सुनी।
तो फिर आपको भी पुण्य मिलेगा।
जरूर मिलेगा।
आओ चले, चलो।
नमस्ते
नमस्ते नमस्ते। आज सब बड़े बड़े लोग हमारे यहाँ हैं। बैठो सेवक राम, बैठो यहाँ, बैठिए।
हाँ बैठिए।
ठहरिए, मैं आपके लिए चाय लेके आती हूँ। दादी माँ।
<laughs> यार दीनानाथ, ये बच्ची तो चमत्कार है। इतनी छोटी सी उम्र में तुमने इसे क्या कुछ सिखा दिया?
मैंने कुछ नहीं सिखाया भाई। पता नहीं किन माँ बाप की बच्ची है, उनके संस्कार और आदतें लेकर चली आई है। मेरा बड़ा बेटा रवि इसे अनाथ आश्रम से यहाँ ले आया है।
हाँ तो चाचा जी, अब बताइए किस गुनहगार को सजा दिलवानी है और किस बेगुनाह को इंसाफ दिलवाना है?
अरे अरे, शक्कर मत डालो।
क्यों?
ओफो दादी माँ, तुम्हें कितनी बार मना किया है कि चाय में शक्कर नहीं मिलानी चाहिए, क्योंकि कुछ लोगों को शक्कर की बीमारी होती है।
हाँ।
तो आप चाहते हैं कि वो शराब की दुकान वहां से हटा दी जाए, यही ना?
हाँ बेटे।
नो प्रॉब्लम, हट जाएगी।
भैया जल्दबाजी में वादा मत करो, वहां से दुकान हटाना आसान नहीं है। उन लोगों के पास लाइसेंस है।
अरे लाइसेंस है तो क्या हुआ? रवि की काबिलियत पर कभी भूल कर भी शक न करना। ये किसी भी केस को उलट पुलट कर सकता है।
पिताजी, भैया का ये केस जीतना मुश्किल है।
देखो सुनील, इस केस को मैं जरूर जीतूंगा।
इम्पॉसिबल।
अरे छोटे बड़े को मत ललकार, तू हार जाएगा बेवकूफ।
हाँ, क्या कहा? मेरा बेटा बेवकूफ है और तुम्हारा बेटा होशियार है। मेरा बेटा कह रहा है तो तुम्हारा बेटा जरूर हारेगा।
कमाल करती हो, तुम्हें तो लड़ाई का बहाना चाहिए। अरे मैंने तुम्हारे छोटे बेटे की बुराई कब की? सिर्फ बेवकूफी तो कहा।
तो क्या बेवकूफ बुराई नहीं होती?
नहीं होती बुराई। मैं बेवकूफ हूँ, सारी दुनिया बेवकूफ है, तुम भी बेवकूफ हो।
क्या कहा? मैं बेवकूफ हूँ?
ओफो, फिर से झगड़ने लगे। मेरा बड़ा बेटा होशियार है, मेरा छोटा बेटा होशियार है, इस बात को लेकर झगड़ा मत करो। कितनी बार कहा आपसे?
क्या बेटे?
कौन जीतेगा कौन हारेगा कोर्ट के फैसले के बाद तो पता चल ही जाएगा ना। ठीक है?
ठीक है, <laughs>
ठीक है ना?
ये डिफेंस लॉयर अभी तक कोर्ट में हाजिर नहीं हुए।
Your honour, उनके पास मुकदमा लड़ने के लिए कोई पॉइंट ही नहीं होगा तो क्या मुंह लेकर अदालत में हाजिर होंगे?
हाजिर है your honour, defence lawyer हाजिर है। देरी से आने के लिए माफी चाहता हूं जज साहब। दरअसल बात यह है कि आज इतने बड़े वकील के साथ मुकाबला है ना, तो आशीर्वाद लेने के लिए दुर्गा मां के मंदिर गया था। आप प्रसाद लेना चाहेंगे पीपी साहब?
मंदिर का प्रसाद अदालत में नहीं लाया जाता your honour.
गुस्ताखी माफ your honour, ये अदालत भी तो इंसाफ का मंदिर है और फिर भगवान का प्रसाद कहीं भी लाया जा सकता है।
आप मुकदमे की पैरवी करना चाहेंगे या नहीं?
जरूर करना चाहूंगा your honour. मैं आपके सामने न कोई गवाह पेश करूंगा न कोई सबूत पेश करूंगा। मैं सिर्फ इतना जानना चाहूंगा कि क्या पीपी साहब ये जानते हैं कि शराब की दुकान कहां पर नहीं होनी चाहिए?
बिल्कुल जानता हूं, जहां पर मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, चर्च या स्कूल हो वहां पर शराब की दुकान नहीं होनी चाहिए।
अच्छा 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 अच्छा, अब ये बताइए कि कानूनन इन सब जगहों से शराब की दुकान कम से कम कितने फासले पर होनी चाहिए?
100 मीटर के फासले पर होनी चाहिए।
करेक्ट, ये पॉइंट नोट किया जाए ऑनर। अब आप ये बताइए कि जिस शराब की दुकान का ये मुकदमा चल रहा है वो शराब की दुकान मंदिर से कितने फासले पर है?
फासला कैसा? वहां पर कोई मंदिर है ही नहीं।
क्या बात कर रहे हैं पीपी साहब, उस शराब की दुकान से दुर्गा मां का मंदिर 100 मीटर के फासले के अंदर है।
ये झूठ है your honour. Defence lawyer धर्म और मंदिर का झूठा सहारा लेकर इस केस को नया मोड़ देने की कोशिश कर रहे हैं। मैं आज सुबह खुद उस शराब की दुकान पर जाकर आया हूं।
Your honour, लोग सुबह सुबह दर्शन करने के लिए मंदिर जाते हैं, लेकिन हमारे पीपी साहब सुबह सुबह शराब खाने जाते हैं। शायद इसीलिए इन्हें नशे में वो मंदिर नजर नहीं आया।
ये मेरी बेइज्जती कर रहे हैं your honour. मैं फिर से कहता हूं कि वहां पर कोई मंदिर नहीं है।
वहां पर मंदिर है पीपी साहब, मैं अभी अभी उसी मंदिर से पूजा करके आ रहा हूं। ये देखिए, माथे पर लगा हुआ तिलक माता के मंदिर का कुमकुम है और ये कान में लगा हुआ फूल माता के चरणों का प्रसाद है।
ये गलत है, झूठ है, वहां पर कोई मंदिर नहीं है।
वहां पर कोई मंदिर है या नहीं, ये आप खुद उस जगह चलकर देख लीजिए तो असलियत साफ नजर आ जाएगी और अदालत को फैसला करने में आसानी होगी।
ठीक है, हम खुद वहां चलकर देखेंगे।
आइए जज साहब, ये रही दारू की दुकान।
जी हाँ।
और ये रहा मंदिर।
ये अरे ये मंदिर कब बना?
बहुत पहले से है, बहुत पहले से।
अरे बहुत पहले से बना होता तो मुझे नजर नहीं आता था।
अरे भाई, दारू का धंधा करने वालों को वैसे भी मंदिर नजर नहीं आता।
शराब की दुकान से मंदिर तक की दूरी नापो।
आइए जज साहब, देवी के दर्शन करें।
सर, शराब की दुकान से मंदिर की दूरी 99.5 मीटर है।
यानी 100 मीटर के अंदर है, जो काबिल एतराज है।
हुजूर, 0.5 मीटर की गलती भी हो सकती है, ये दूरी फिर से नापी जानी चाहिए।
इलेक्शन जब आप 5 वोटों से जीते थे तब तो आपने ये नहीं कहा था कि 5 वोटों की गलती हो सकती है, गिनती फिर से होनी चाहिए।
अदालत मिस्टर भक्ति प्रसाद को हुक्म देती है कि 12 घंटे के अंदर अंदर वो अपनी शराब की दुकान यहाँ से हटा लें।
भाई क्या है, ये फूल देवी का प्रसाद है, शायद इसकी महिमा से आप अगला केस जीत जाएं। आइए चलो। Hello Sharda, how are you?
ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा ये बताओ, आज दिन क्या है? अरे भूल गई, आज तुम्हारा जन्मदिन है। Many happy returns of the day.
Oh, thank you.
चलो अब हम अपना खेल खेलते हैं। मेरे हाथ में 5 पैसे, 10 पैसे, 25 पैसे और 1 रुपए के कई सिक्के हैं, लेकिन 50 पैसे का एक ही सिक्का है। तुम्हें आंख बंद करके एक सिक्का निकालना होगा। अगर 50 पैसे के अलावा कोई और सिक्का निकला तो जीत तुम्हारी, और अगर 50 पैसे का सिक्का निकला तो जीत मेरी, और जो जीतेगा उसकी मुराद पूरी करनी होगी। बोलो मंजूर है?
<laughs> मंजूर है।
चलो आंख बंद करो और एक सिक्का निकालो। चलो। अरे वाह, 50 पैसे का सिक्का निकला। इसका मतलब जीत मेरी हुई। अब मैं जो चाहूंगा तुम्हें मुझे देना पड़ेगा। मुझे 50 पप्पी चाहिए। हाँ
कुछ नहीं, जरूर इसमें गड़बड़ है। जरा हाथ दिखाओ।
देखो, अरे जब मैं जीत गया तो हाथ दिखाने से मतलब?
ये नहीं वो हाथ। दिखाओ ना।
अरे पप्पी के बाद नहीं, अरे क्या कर रही हो, क्या कर रही हो?
पहले हाथ दिखाओ। दिखाओ ना प्लीज।
अरे अरे
ये सब 50 पैसे के सिक्के हैं, ये धोखा है, चीटिंग है।
अरे बाबा, प्यार और लड़ाई में सब जायज होता है। अब दे दो ना पप्पी।
नहीं नहीं नहीं।
ए शारदा, कहाँ खो गई? चलो निकालो सिक्का, कम ऑन।
सर।
क्यों भाई, मुलाकात का समय खत्म हो गया?
नहीं साहब, ये चिट्ठी दी है सुपरिटेंडेंट साहब ने आपके लिए।
ओह thank you. लो शारदा, एक और खुशखबरी सुनो। जो रिहाई तुम्हें 6 महीने बाद मिलने वाली थी वो अगले महीने ही मिल रही है। तुम्हें खुशी नहीं हुई?
खुशी, कैसी खुशी? अब तक मैं इस जेल की चार दीवार में अपनी जिंदगी गुजार रही हूँ। इन दीवारों के पास मेरे ऊपर ताने कसने के लिए जुबान नहीं है। इन सलाखों के पास मुझ पर उठाने के लिए उंगलियां नहीं है। मगर मगर जब मैं रिहा होकर बाहर जाऊंगी तो दुनिया वालों के जहरीले तीर जैसे ताने सुनने पड़ेंगे। सैकड़ों सैकड़ों नफरत भरी उंगलियों का सामना करना पड़ेगा।
नहीं शारदा नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। तुम्हारी तरफ उठने वाली तमाम उंगलियों को मैं तोड़ कर रख दूंगा। तुम्हें गुनहगार और मुजरिम कहने वालों की जबान काट लूंगा। तुम फिक्र नहीं करना, बिल्कुल फिक्र नहीं करना।
दिखता नहीं है क्या?
माफ करना।
अरे क्या माफ कर,
क्या
पूरा पजामा क्यों नहीं पहना?
पूरा पजामा पहनूंगा तो 2 मीटर कपड़ा खामा खा बर्बाद हो जाएगा, इसलिए बचपन की चड्डी में अभी तक पहन के घूमता हूँ।
वाह वाह, तेरे जैसा कंजूस लालटेन जलाकर ढूंढने से भी नहीं मिलेगा।
काय को जलाते हो लालटेन, खामा खा तेल खर्चा होएगा ना।
चुप, तुम लाश पर लुटाए जाने वाले पैसों को चुनने वालों से भी गए भी
अरे तुम पैसा बर्बाद करना जानते हो, पैसा बचाना तुम क्या जानो।
अरे तुम यहाँ आए क्यों, आए क्यों, आए क्यों?
इंस्पेक्टर साहब,
अंदर अंदर, बदबूदार फकीर।
हाँ हो जाएगा, बोला ना हो जाएगा।
इंस्पेक्टर साहब, इंस्पेक्टर साहब, इंस्पेक्टर साहब, मेरा नाम तेलीराम है।
क्या है? जानता हूं आप कंजूसी के लिए बहुत मशहूर हैं।
जरा नवाजी का शुक्रिया।
कहिए बात क्या है?
मेरी इकलौती बेटी है प्रिया, डाकू उसको उठा के ले गए और साथ में धमकी दी कि अगर मैंने 4 बजे तक 30,000 रुपए बुरी पहाड़ी पर नहीं पहुंचाए तो उसको जान से मार डालेंगे। देखिए मैं ना उसकी फोटो लाया हूँ, ये देखिए उसकी फोटो। दिल पे बहुत बड़ा पत्थर रख के मैं ये 30,000 रुपए लेकर आया हूँ। अगर जरूरत पड़े तो उन डाकुओं को दूर से ये 30,000 रुपए दिखा देना, देना मत। हाँ? हाँ? देना मत।
आप फिक्र मत कीजिए, आपकी बेटी आपके घर से ही सलामत पहुंच जाएगी।
बाप रे, कितनी भयानक जगह है सर। जब जगह इतनी भयानक है तो डाकू कितने खतरनाक होंगे।
Shut up! तुम ये रुपए लेकर उस तरफ जाओ और वहां से चिल्लाकर कहना कि तुम रुपए ले आए हो। शायद डाकू तुम्हारी आवाज सुनकर बाहर निकला है।
तब तो वो ठाए से मुझे गोली मार देंगे सर।
अगर तुमने मेरा हुक्म नहीं माना तो ठाए से मैं गोली मार दूंगा।
समझ गया सर, समझ गया, आप मुझे बलि का बकरा बनाना चाहते हैं। ठीक है, शायद डाकू की गोली से मरने के बाद मेरा प्रमोशन हो जाए।
हाँ, अब तुम उधर से जाओ जाओ, मैं इधर से जाता हूँ।
जी thank you sir. डाकू जी, अरे आ गई गोली रे। अरे अरे डाकू जी, गोली मत चलाइए, मैं रुपए लेकर आया हूं, गोली मत चलाइए।
पूरे है ना?
पूरे मतलब कंजूस डाकू।
30,000।
हाँ हाँ 30,000 है पूरे, मगर आप दिखते नहीं है, कहां है?
अपने सीधे हाथ की तरफ चले आओ।
आया, सीधा आया। अरे बाप रे, बड़े कांटे हैं।
रुक जाओ।
हाँ, रुक गया, अब क्या करूं?
तुम्हारे पास जो गंजा पेड़ है रुपया उस पर रख दो।
गंजा पे
अरे नहीं नहीं नहीं, शूट मत करना, शूट मत करना, मैं डाकू नहीं हूँ। देखो मैं प्रिया हूँ, तेलीराम की बेटी।
तुमने ये नाटक क्यों किया?
ये नाटक नहीं, जरूरत है। ये रुपया मुझे मेरी सहेली सुशीला की माँ के ऑपरेशन के लिए चाहिए था। अगर ऑपरेशन नहीं हुआ तो वो नहीं बचेंगी।
अब और नाटक करने की जरूरत नहीं, चलो पुलिस स्टेशन।
सुनिए ना मेरी बात, अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं है तो आप खुद हॉस्पिटल चलिए, आपको सच्चाई खुद ब खुद मालूम पड़ जाएगी। चलिए ना प्लीज, वक्त बहुत कम है, चलिए ना।
प्रिया,
नहीं सुशीला नहीं, रोते नहीं,
प्रिया, माँ की हालत और सीरियस हो गई है। डॉक्टर ने कहा है अगर शाम तक ऑपरेशन नहीं हुआ तो उनका बचना मुश्किल है।
घबराओ मत सुशीला। ये लो 30,000 रुपए हैं, जाओ जल्दी से डॉक्टर साहब को दे दो और कह दो उनसे कि ऑपरेशन का बंदोबस्त करें।
प्रिया,
जाओ ना। अब तो आपको मेरी बात पर यकीन आ गया। सुशीला के माँ के ऑपरेशन के लिए मैंने डैडी से रुपये मांगे थे, उन्होंने कहा था कि मैं दे दूंगा, लेकिन आखिरी वक्त पर इनकार कर दिया, इसलिए मुझे ये नाटक करना पड़ा। अगर आप समझते हैं कि मैंने जुर्म किया है तो बेशक जेल में डाल दीजिए मुझे।
ऐसा काम करने के बदले में अगर सबको जेल की सजा दी जाए तो सारे देवी देवता जेल में नजर आएंगे।
सेठ जी इधर इधर।
क्या है?
सेठ जी, 4 दिनों से गलियों के पोस्टर फाड़ फाड़ कर लाता रहा हूं और उन्हें जला जला कर खाना बनाता रहा हूं, लेकिन अब तो गली के पोस्टर भी खत्म हो गए। अब आप ही बताइए चूल्हे में क्या डालूं?
मुझे डाल दे।
लेकिन आप तो जलने में भी कंजूसी करेंगे।
क्या बोला? साला सेठ जी सेठ जी बोलकर हमेशा अपने पेट जी की बातें करता है। बोल गया कि मेरी बेटी लापता है। ऐसी हालत में खाना तो एक तरफ, पीने के बारे में भी कोई नहीं सोच सकता। जब तक मेरी बेटी नहीं मिल जाती तब तक घर में न चूल्हा जलेगा, न खाना पकेगा, न खाने के बारे में कोई सोचेगा। भूख हड़ताल।
भूख हड़ताल, मर गए।
ये चमेली की खुशबू कहां से आ रही है?
भैया, मैंने अपने सर में चमेली का तेल लगाया है।
शचुंदर के सर में चमेली का तेल? ए चमेली, तेरे को मना किया था ना इस घर में मत आना, फिर क्या के लिए आया तू?
पैसे लेने आया हूं।
मैं भिखारी को भीख नहीं देता तो तेरी क्या बिसात है?
भीख कौन मांग रहा है? इस घर में मेरा भी हिस्सा है।
अच्छा, पिताजी की वसीयत नहीं पड़ी थी?
पढ़ना किसको आता है? खर्चे के डर से बाप ने स्कूल भेजे ही नहीं। भूल गया क्या?
स्कूल के सामने से तो गुजरा होगा, फिर भी नहीं सुधरा। सारी जिंदगी घर से पैसे चुरा चुरा के खाता रहा, चोट्टा कहीं का।
ए, कहेगा चोटा बे, खर्चे को पैसा नहीं मिलेगा तो चोरी तो करना पड़ेगा ना।
इसीलिए पिताजी ने तुझे सारी जायदाद से अलग कर दिया और सारी जायदाद मेरे नाम लिख दी और तुझे फूटी कौड़ी तक नहीं दी।
वो भी तेरी फांदेबाजी थी, पिताजी को भी तूने भड़काया था। क्या बुरी बात किधर का।
हाँ हाँ भड़काया मैंने, वरना तू कब का घर भेज के खा गया होता। तुझे भाई कहते मुझे घिन आती है।
और तुम्हारे जैसे कंजूस और कमीने आदमी को अपना भाई कहते हुए मुझे उल्टी आती है।
अरे पैसा क्या खाओगे
या मरने के बाद साथ ले जाओगे? लखपतियों को छींकड़े पहनते हो, नहाते तक नहीं, बदन से बदबू आ रही है, कीड़े पड़े गए होंगे तुम्हारे बदन में।
ए चमेली, तेरी इतनी हिम्मत कि तू मेरे घर में खड़ा होकर मुझको गालियां दे रहा है? सीधे बाहर जाओ ना, टांगे तोड़ के सर पर रख दूंगा और पंजाब मेल के नीचे बांध दूंगा। चल
अच्छा जाता हूं, तू भी क्या याद करेगा, बल्कि बाद में याद करेगा।
साला लुच्चा लफंगा। बिटिया, बेटी, अरे मैं तेरे जेवर बराबर है ना, हाथ भर सलामत है ना, कपड़े तो नहीं फटे ना?
डैडी! हाँ ठीक है।
हाँ तो जा, मेरा काम हो गया।
नहीं बेटे।
बहुत बहुत शुक्रिया इंस्पेक्टर साहब, आप मेरी बेटी को सही सलामत लेकर आ गए। मेरे पैसे सही है, मेरे पैसे।
डैडी, वो गुंडे थे ना, इतने भयानक थे, इतनी लंबी लंबी तलवार और बंदूक।
हाँ हाँ वो बराबर है, लेकिन मेरे पैसे।
वो क्या है कि
डैडी, इन्होंने ना उन गुंडों को यूं मारा, यूं मारा, यूं मारा।
अरे पुलिस वालों को तो काम ही मारने का, मुझे क्या कुछ सुना रही है? फिर एक मिनट, मेरे पैसे।
तेलीराम जी, बात यह है कि जब मैं आपकी बेटी को बचा रहा था तो गुंडों के साथ लड़ते लड़ते मेरे हाथ से बैग गिर गया और वो गुंडे बैग उठाकर भाग गए। अरे अरे तेलीराम जी,
अरे इनकी फिक्र आप मत कीजिए, जरा सा पैसों का झटका लगा है, इसका इलाज मेरे पास है। सेठ जी, सेठ जी, सेठ जी, सेठ जी, खुशबू आई, खुशबू आई, खुशबू आई, आई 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 आई। अरे ये रुपया मेरा है।
तेरे बाप के रुपए क्या? मेरे रुपए गए।
तेलीराम जी, आपकी बेटी घर से ही सलामत आ गई है, आपको तो खुश होना चाहिए। 30,000 रुपए गए तो क्या हुआ?
अरे क्या बात करते हो, लड़की आ गई तो चलेगा, मैं 30,000 रुपए चले गए। अगर 30,000 रुपए देने होते तो मैं खुद ही जाके लड़की वापस लेके नहीं आ जाता। पुलिस वालों को फर्ज भी निभाना चाहिए, लड़की भी लाना चाहिए, पैसे भी लाना चाहिए। मेरे तुम्हारे पास 30,000 रुपए चढ़ गए हैं, पुलिस वाले उसलिए ब्याज नहीं लूंगा, मगर एक महीने लौटा देना।
तुम उधर झाड़ियों की तरफ जाओ, जरूर कोई जोड़ा रोमांस कर रहा होगा। डंडा दिखाकर पैसे वसूल करके लाओ।
ओए ओए ओए।
क्या मिस्टर?
खाना। चुप। कौन है भाई?
हाँ ठीक करो, मुंह ठीक करो।
सर आप?
इंस्पेक्टर चोर घे। चलो बाकी खाने का हिसाब कमिश्नर साहब को देना। चलो आप।
नहीं नहीं नहीं, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए साहब, ये सब कुछ ले जाइए मगर मुझे माफ कर दीजिए।
नहीं नहीं, आज तो मैं तुमको डिसमिस करा के रहूंगा। चलो।
नहीं नहीं, डिसमिस नहीं, डिसमिस नहीं। अच्छा साहब एक काम करिए, ये पूरे महीने की तनख्वाह भी रख लीजिए मगर मुझे माफ कर दीजिए।
खाली एक महीने की?
अगले महीने की भी दे दूंगा।
दोगे ना?
हाँ दे दूंगा।
अच्छा जो अभी दोबारा नहीं करना।
अच्छा अजीब चोर के।
जाओ। क्या बोला?
नहीं नहीं, thank you sir, thank you.
हाँ जाओ।
अरे बाप रे।
अरे ये तो डुप्लीकेट इंस्पेक्टर है, जरूर इसने किसी को चीट किया होगा। क्यों 420 बेईमान पुलिस की वर्दी पहनकर लोगों को बेवकूफ बनाता है। चलो थाने।
एक मिनट साहब, एक मिनट, एक तोहफा देता हूँ, ये लो।
क्या है? अरे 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 मेरा चश्मा, अरे मेरा चश्मा।
अरे अबे ओहो, अरे अबे अबे मुंह से निकाल, क्या हुआ क्या हुआ?
सर वो आदमी डुप्लीकेट इंस्पेक्टर है, उसने जरूर किसी को उल्लू बनाया है।
Hello inspector Sunil here.
National park में कुछ गुंडों ने एक लड़की का बेदर्दी से खून कर दिया है।
क्या आप कौन बोल रही हैं?
हाँ सर, मैं रीटा बोल रही हूँ, आप जल्दी आइए साहब।
मैं अभी आया। तुम
<laughs> ये नाटक नहीं है, मैंने तुम्हें यहाँ रिपोर्ट लिखाने के लिए बुलाया है।
ये क्या नाटक है?
हेलो प्रिया, मैं सुशीला बोल रही हूँ। हाय सुशीला, माँ की तबीयत कैसी है? ठीक है, उन्हें आज शाम को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया जा रहा है। Very good. अच्छा सुन, तू ऑफिस में ही ठहरना, मैं टैक्सी लेके आऊंगी, फिर हम दोनों माँ जी को घर ले जाएंगे। Okay bye.
जी साहब। मेम साहब, साहब ने ये चिट्ठियां अर्जेंट टाइप करने को दी हैं।
इतनी सारी?
जी।
अभी?
जी हाँ, आज ही पोस्ट करनी है।
हाँ।
ये खूबसूरत उंगलियां सिर्फ टाइप करने के लिए नहीं है।
Mister Teja, behave yourself.
Teja नहीं, राजा कहो मेरी जान, राजा। जिंदगी भर रानी बना के रखूंगा। अरे ऐश करोगी ऐश।
Shut up. तुम जरा रुको, मैं अभी आती हूँ।
अच्छा मैं
<laughs>
कहाँ जा रही हैं आप?
ऑफिस।
ऑफिस तो बंद हो गया।
बंद हो गया? सुशीला है?
सुशीला तो बहुत देर हुई चली गई।
चली गई? कमाल लड़की। अच्छा। सुशीला, सुशीला, क्या हो गया सुशीला? प्रिया, तेजा ने मेरी इज्जत लूटनी चाहे।
अरे तो इतना परेशान होने की क्या जरूरत है? बिल्कुल मत डरो, तुम्हारा बाप मेयर है, मेयर, तुम्हें किस बात का केयर? तुम्हें तो शेर बन के जीना चाहिए।
पर डॉक्टर अंकल, मुझे तो बहुत डर लग रहा है।
डरो मत बेटे, मैंने ऐसा सर्टिफिकेट तैयार किया है कि हॉस्पिटल के रिकॉर्ड के मुताबिक तुम एक महीने से इस हॉस्पिटल में हो और तुम्हें पैरालिसिस का अटैक हो गया था।
क्या?
हाँ, और तुम हिलने डुलने के बिल्कुल लायक नहीं थे। जब सुशीला का मर्डर हुआ उस वक्त तुम बेहोश पड़े हुए थे, इसलिए सवाल ही पैदा नहीं होता कि तुमने उसका खून किया। आज तुम इस हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किए जा रहे हो और यह है तुम्हारा मेडिकल सर्टिफिकेट।
मगर इस सर्टिफिकेट को पुलिस मानेगी?
अरे पुलिस तो क्या, इसे तो कोर्ट को भी मानना पड़ेगा। यह सिविल सर्जन डॉक्टर मल्होत्रा का दिया हुआ सर्टिफिकेट है। ये लो अपनी आजादी का परवाना।
ये क्या कर रहे हो तुम? परवाने की जिंदगी में जलना ही लिखा होता है।
बास्टर्ड!
इंस्पेक्टर क्यों मार रहे हो मेरे मरीज को? क्यों मार रहे हो? हट जाओ। कानून के सिर्फ हाथ ही लंबे नहीं होते, पांव भी बहुत लंबे होते हैं। चल उठ।
मेरे बेटे को इंस्पेक्टर सुनील ने कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया?
हाँ साहब। अरे साहब आप हुक्म तो दो, अपन इंस्पेक्टर सुनील को अब भी खत्म कर देता है। वांदा नहीं, इसके बाद फिर जेल चला जाएगा।
नहीं, जब शहद चटाने से काम हो सकता है तो जहर देने की कोई जरूरत नहीं।
नमस्ते वकील साहब। ओ मेयर साहब, नमस्ते नमस्ते। क्या बात है, आज रास्ता भूलकर यहाँ कैसे आ गए?
रास्ता भूल कर नहीं वकील साहब, रास्ता ढूंढने के लिए आपके दर्शन करने आया।
मैं समझा नहीं आप क्या कहना चाहते हैं।
फंटास्टिक, आप तो सब कुछ जानते हैं वकील साहब। दरअसल बात यह है कि मेरा लड़का कद में जरूर लंबा हो गया लेकिन अकल में बहुत छोटा है। अब देखिए ना, उस पर एक लड़की के बलात्कार और खून का झूठा इल्जाम आपके भाई ने लगा दिया है।
Is it?
<laughs> जी हाँ, हम चाहते हैं कि सच्चाई को कायम रखने के लिए आप हमारी तरफ से इस केस की पैरवी कीजिए और मेरे बेटे को बाइज्जत रिहा करवा दीजिए। इसके बदले में मैं आपका दामन मुंह मांगी खुशियों से भर दूंगा। ये देखिए।
मेयर साहब, एक लड़की की इज्जत और जान की कीमत सिर्फ ये कागजी नोट है।
फंटास्टिक। इंस्पेक्टर साहब, आप कहेंगे तो आपके लिए भी एक बैग भेज दूंगा।
अच्छा, अपने बेटे के केस को दबाने के लिए?
जैसा आप समझे, बस मेरे बेटे को निर्दोष साबित करके उसे रिहा करवा दीजिए।
मेयर साहब, अगर आप इसी वक्त चुपचाप अपनी बाप की दौलत को उठाकर यहां से बाहर नहीं गए तो मैं आपके हाथों में हथकड़ी पहनाकर बीच बाजार में से घसीटता हुआ ले जाकर उसी लॉकअप में बंद कर दूंगा जहां पर आपका लाडला बेटा कैद है।
इंस्पेक्टर सुनील, ये मत भूलो कि मैं 30 लाख लोगों का प्रतिनिधि हूं।
तुम भी ये मत भूलो कि उन 30 लाख लोगों का मैं रक्षक हूं।
मैं चाहूं तो तुम्हें मिटा सकता हूं।
मर गए मिटाने वाले किशन चंद। मेरे दोनों बेटे शेर और चीता हैं, इन्हें दुश्मनों से मुकाबला करना अच्छी तरह आता है।
अरे दीनानाथ जी, जवानी का खून तो कुछ भी बोल सकता है, लेकिन आप भी।
इनकी रगों में भी मेरा ही खून दौड़ रहा है, समझे? तुम्हारी हिम्मत कैसे मेरे बेटों को खरीदने की?
ये घर जहां तुम खड़े हो, नीति और नियम इसकी बुनियाद है, और इन सब से हमने बनाया इस मंदिर को, और ऐसे मंदिर में तुम जैसे शैतान का साया भी नहीं पड़ना चाहिए।
धर्म इस घर की छत
चले जाओ यहां से।
आउट।
अच्छी बात है, तुम लोग आग से खेल रहे हो। अब यही आग एक दिन तुम्हारे इस मंदिर जैसे घर को जलाकर शमशान बना देगी।
जाइए जाइए।
सर ये आप क्या कर रहे हैं? अरे थोड़ी तकलीफ झेल ले, उसको पकड़ना है कि नहीं?
Yes sir.
साला हवलदार वाघ मारे को चूना लगा गया। आज मैं उस 420 को नहीं छोड़ूंगा, बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा। विजय सिंह एक काम कर, तू उस तरफ जा, मैं इधर जाता हूँ।
Okay sir.
ये तो पहन, ये तो पहन।
Oh I am sorry sir.
Okay sir, आन दे। साला कैसा हाथी की तरह झूमता हुआ आ रहा है। 408।
Yes sir.
देख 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 देख, आजा आजा।
ए, क्या लेगी?
500 रुपए लूंगी।
5 दूंगा। अच्छा अच्छा अच्छा, तू 100 ले बस।
अंदर डाल दिया। ये तो मेरे काम के बकरे हैं।
वो देख रहा है क्या?
सर उचक उचक कर देख रहा है।
तू एक काम कर, तू मुझे किस कर।
सर मैं आपको कैसे किस कर सकता हूँ, आप मेरे सीनियर हैं।
अबे किस करने में सीनियरिटी जूनियरिटी क्या होती है? करता है कि नहीं? नहीं करेगा।
अरे तो साले खड़े खड़े चालू हो गए इनकी तो।
अभी किधर गया?
सर लगता है कहीं छुप गया।
अरे तो पीछे करो, पीछे करो, जल्दी चलो। अबे मोटे जल्दी कर। कहाँ गया साला? अबे इंस्पेक्टर बन के आ रहा। छिप जा, छिप जा, छिप जा।
ये आप क्या कर रहे हैं?
भागता किधर है? ठहर ठहर, भागता है। चल मुंह दिखा जरा, मुंह दिखा। हाँ? शर्म आती है? चलो पुलिस थाने चलो।
इंस्पेक्टर साहब आपको भी जो चाहिए ले लीजिए ना।
तो बाहर निकल के आया तेरे पास।
अभी निकालती हूँ।
<laughs> आ गया ना चपेट में 420। हवलदार वाघ मारे। क्या मारे?
पॉकेट मारे। नहीं नहीं, वाघ मारे।
क्या इंस्पेक्टर की वर्दी पहन के धोखा देता? कहां से लाए वर्दी?
ये मैं वो रामलीला में काम करता था ना, वहां से।
रामलीला में इंस्पेक्टर की वर्दी कहां से आई?
हाँ मैं अभी पूछ के आता हूँ।
चल थाने, ऐसी धुलाई करूंगा कि लॉन्ड्री वाले जब देखेंगे तो नमूने के लिए हैंगर पे लटका देंगे।
नहीं, मैं हैंगर की क्या मेरी बात। अरे माफ करना हवलदार साहब, आपसे गलती हो गई।
आपसे नहीं, मुझसे।
आपसे ना?
नहीं नहीं, तुमसे।
अच्छा बाबा, मुझसे गलती हो गई। असल मुझे कहीं और चोरी करना चाहिए था तो मैंने चोर के घर में चोरी कर लिया।
क्या कहा? मैं चोर हूँ? हट, अपनी झटकेदार हंसी बंद कर।
मगर गुरु आपने बिल्कुल ठीक कहा, चोर।
अबे चलो हटता के हवलदार को चोर कहता है? देखा, तूने भी बदतमीजी की तो तेरे मुंह में साइलेंसर घुसेड़ दूंगा। इधर खड़ा रह वरना 408 फाटक बंद कर। अबे मुझे नहीं, फाटक बंद।
अबे अबे लेटा रे, लेटा रे, लेटा रे।
क्यों?
अपन दुनिया को ठगेंगे।
कैसे भागेंगे?
तू मरना, अबे तू मरना यार।
अरे मरेगा तो कैसे भागेंगे यार?
अबे नाटक कर रहे मरने का, तू मर, मैं तेरे को लेके भागता हूँ।
पक्का?
हाँ चल मर, मर, चल जबान बाहर निकल।
ले मर गया।
अरे मर्डर, ए मर्डर, ए लाका में खून, ए हवलदार ने, ए हवलदार ने मर्डर किया, ए लाका में मर्डर, ए लाका में
लॉकअप में मर्डर,
ए हवलदार ने मर्डर किया, ए खून हो गया, ये देखो।
अरे क्या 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 क्या, किसका खून किसने किया?
अरे तुमने किया और किसने किया? ये देखो, ये बेचारे को ऐसी गलत जगह पे लात मारी, बेचारा फड़फड़ा के मर गया।
है?
हैं?
नहीं, वो मर्डर की डकार है।
अरे ये तो वाकई मर गया।
ये मारा नहीं है, तुमने मारा है इसको।
नहीं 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 नहीं
अरे हाँ क्या नहीं नहीं, मैंने अपनी आंख से देखा तुमने इसको कस कस के मारा, साला ये फड़फड़ा के मर गया।
नहीं
अभी ये समस्या लेके मैं कमिश्नर के पास जाऊंगा, पार्लियामेंट में चिल्ला चिल्ला के बोलूंगा, एक हवलदार ने इंसानियत का गला घोट के उसको।
नहीं, अरे वो अरे वो अरे वो अरे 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 चुप हो जा, चुप हो जा मेरे बाप, चुप हो जा। मैं तुम्हारे पांव पड़ता हूं, मुझे माफ कर दो, किसी को कुछ बोलना नहीं। पहली बार मुझसे लॉकअप में मर्डर हुआ है, कहीं नहीं किया, पहली बार हुआ है।
पहले किधर किया है?
तुम जो कहोगे मैं करने को तैयार हूं, मुझे बचा लो।
जब तक ये लाश इधर पड़ी ली तेरे कोई भी नहीं बचा सकता।
तो फिर क्या करना चाहिए?
ये लाश को इधर से गायब करना पड़ेगा।
अच्छा तो एक काम करते हैं, इसको बोरी में डालकर ले जाओ। हाँ?
अबे ओ शाने, क्या शेंडी लगाता है क्या?
हाँ?
बोरी में डाल के लेके जाओ, ऐसा नहीं चलने वाला। ये तेरे जितने भी हवलदार लोग हैं ना, ये लोगों को चाय पीने को फुटा दे, मैं इसको ऑटो रिक्शा में लेके फुट जाता हूँ।
अच्छा ठीक है, इसको जला दोगे ना?
नहीं नहीं, काय को जलाऊंगा मैं इसको, सेंट्रल बैंक के सेफ डिपॉजिट वॉल पे रखूंगा ताला लगा के।
अरे यार क्यों मजाक करता है यार?
आजा चल, पॉकेट निकाल, चल माल निकाल।
क्या कर रहे हो तुम ये?
अरे तेरा क्रियाक्रम नहीं करना पड़ेगा क्या?
मेरा?
हाँ उसका मतलब तेरे को जो बोला वो कर नहीं तो मैं फूट जाऊंगा अभी।
नहीं नहीं ठीक है, जरा संभाल के भाई, संभाल के।
हाँ अपना कातड़िया बहुत गर्म है, चल अभी फूट जा, चल चल जाना मन उठ बे, अबे रास्ता क्लियर उठ, अबे निकलना जल्दी।
हाँ
आज मैं बहुत खुश हूं। अरे ये क्या, ये मायूस चेहरा क्यों बनाया हुआ?
नहीं तो,
ये हुई ना बात। अब तुम्हें देखकर ऐसा लग रहा है जैसे रावण की कैद से इतने सालों की तकलीफ सहने के बाद सीताराम के पास आई है।
लेकिन इस सीता की अभी तक अग्नि परीक्षा नहीं हुई है।
नहीं नहीं, तुम्हारी कोई अग्नि परीक्षा नहीं होगी, मैं जो हूं तुम्हारे साथ। चलो आओ चले।
कहाँ?
अरे आओ तो सही, बताता हूं, चलो।
छोटे कहाँ तुम लोग? अभी बताती हूँ। छोटे दादाजी, दादाजी, छोटे छोटे दादी माँ, तुम तो मेरी पकड़ में आ जाओ। छोटे,
तुम क्यों जा रही हो? इधर आओ।
बेबी,
अरे कहाँ तुम लोग? छोटे,
मैं तेरे पीछे हूं दादी माँ।
चोर पकड़ा गया, चोर पकड़ा गया।
ये
बड़े, ये नई लड़की कौन है?
ज्योति, ऐसा नहीं।
शारदा, यह है मेरी माँ, मेरे पिताजी।
नमस्ते।
जीती रहो। और ये है मेरा छोटा भाई सुनील।
नमस्ते।
नमस्ते।
और ये है।
ठहरो, मैं बताती हूँ। मेरा नाम ज्योति है, गांधी स्कूल में पढ़ती हूँ, इस घर की बड़ी हूँ, इस घर का सारा कारोबार मैं चलाती हूँ।
<laughs> बहुत बड़ी बड़ी बातें करती है। पिताजी, कुछ दिन पहले मैंने शारदा के पिताजी का कोर्ट में केस लड़ा था। वो उनके मकान और जायदाद का केस था।
मेरी गलती की वजह से वो केस हार गए। उस हार को वो बर्दाश्त न कर सके और हार्ट अटैक की वजह से उनकी मृत्यु हो गई।
ओह, बड़े अफसोस की बात है।
इसके लिए अब ना कोई सहारा बचा है, न रहने की जगह है। अगर ये इस घर में रह जाए, आप लोगों को एतराज तो नहीं होगा?
अब बिल्कुल नहीं बेटा, बिल्कुल नहीं। जानकी।
हाँ, आओ बेटी।
तुमने अपने माता पिता से मेरे लिए झूठ बोलकर अच्छा नहीं किया।
बुरा भी तो नहीं किया शारदा। अगर उन्हें यह पता चल जाता कि तुम जेल से सजा भुगत कर आई हो, तो शायद उनकी नजरों में तुम्हारे लिए वो इज्जत, वो प्यार, वो हमदर्दी नहीं होती जो अब है।
लेकिन झूठ की उम्र ज्यादा नहीं होती रवि। जिस दिन उन्हें मेरी असलियत का पता चलेगा उस दिन क्या होगा?
अरे जब वो दिन आएगा तब देख लेंगे, उसके लिए अभी से परेशान होने की क्या जरूरत है। वैसे भी तुम जेल में काफी परेशानी उठा चुकी हो, यहां भी अपनी जान को क्यों हलकान कर रही हो? देखो देखो देखो, अपने दिमाग से सब परेशानियों को झटक दो और चैन की जिंदगी गुजारो। चलो अब मुस्कुरा दो। अरे मुस्कुराओ भी। Come on come on come on, give me a good smile.
अब मैं समझ गई, मेरा शक सच निकला।
कैसा शक?
बताती हूँ बताती हूँ, हटो। ए नहीं लड़की, तू बड़े के इतने पास क्यों खड़ी थी? हाँ, मामला क्या है?
वो
सवाल मैं पूछ रही हूँ, तुम उनकी तरफ क्या देख रही हो? मेरी तरफ देखो।
बात यह है कि।
बस बस, सफाई मत पेश करो। बड़े, तुम मुझे कहानी सुनाए बगैर यहाँ कैसे चले आए?
वो हुआ ये था कि।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, माफ किया।
Thank you.
आज ये नई लड़की मुझे कहानी सुनाएगी। क्यों, सुनाओगी ना?
हाँ सुनाऊंगी, आओ।
तुम जाओ जाओ जाओ।
अच्छा अच्छा।
ओए चल अंदर।
सुनील,
क्या बात है?
मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है, आओ चलो ना।
हाँ क्या बात है?
सुनील, डैडी हम दोनों की शादी आज ही पक्की कर देना चाहते हैं, तुम अभी मेरे साथ घर चलो।
अभी? अभी तो मेरा कोर्ट जाना बहुत जरूरी है।
मेरी बात तो सुनो। डैडी ने कहा है कि आज 9 बजे से लेकर 9:30 बजे तक बहुत ही शुभ घड़ी है, जो 7 साल में सिर्फ एक बार आती है। वो तुमसे बात करके इसी शुभ घड़ी में हम दोनों की शादी का मुहूर्त निकाल देना चाहते हैं। प्लीज चलो ना मेरे साथ।
वो तो ठीक है, मगर मेरा कोर्ट जाना बहुत जरूरी है।
अरे मेरे घर होते हुए कोर्ट चले जाना, 2 मिनट के लिए डैडी से तो मिल लो।
लेकिन मैं।
लेकिन लेकिन कुछ नहीं, तुम तो डैडी का मूड जानते हो, शेयर मार्केट की तरह ऊपर नीचे होता रहता है। कहीं ऐसा ना हो कि आगे चल के वो हमारी शादी से इनकार कर दे। प्लीज सुनील चलो ना।
ठीक है ठीक है। गायकवाड़।
Yes sir.
तुम वैन के साथ कोर्ट जाओ, मैं वहां डायरेक्ट पहुंचता हूँ। होशियार रहना।
ओके सर, चलो।
<laughs> आइए आइए दामाद जी, नमस्कार नमस्कार, आइए बैठिए, तशरीफ रखिए।
नमस्ते।
मैं जानता था कि मेरी बेटी पृथ्वीराज चौहान की तरह आपको भरी सभा से उठा के ले आएगी, क्योंकि आजकल लड़कियां ही तो गोल्ड मेडल आती है, लड़कों को तो लकड़े का मेडल भी नहीं मिलता है। अरे आप जल्दी से लेंस लगाकर पंचांग तो देखिए।
जजमान, इनकी राशि तो बताइए आप।
राशि, मेरी बेटी की जो राशि है वो है कन्या, और इनकी जो राशि है वो है सिंह।
आपको मेरी राशि कैसे मालूम पड़ गई?
राशि? अरे हमें तो सारे पुलिस ऑफिसरों की जन्म कुंडलियां तक मालूम है।
वाह, इन दोनों की जोड़ी तो बहुत अच्छी रहेगी।
अच्छा, अरे वाह, घंटी भी बज गई, मतलब ये भी अच्छे लक्षण है ना।
शुभ है, शुभ है।
शुभ है शुभ है। हेलो, मैं तेलीराम बोल रहा हूँ जी।
आ गया वो इंस्पेक्टर, काम हो जाएगा।
हाँ बिल्कुल, अरे बिल्कुल हो जाएगा, चिंता मत करो। पंडित जी जरा ये पंचांग एक बार फिर से देखिए तो।
जी, इन दोनों की जोड़ी अच्छी नहीं रहेगी क्योंकि सिंह राशि में राहु घुस गया है।
लेकिन अभी थोड़ी देर पहले तो सब ठीक था।
हाँ तो तब तक राहु बीच में नहीं घुसा था ना, अभी घुस गया तो गड़बड़ हो गई।
प्रिया, मैं चलता हूँ। हाँ? नमस्ते।
अच्छा जी, इंस्पेक्टर साहब आपका फोन है।
मेरा?
हाँ, आपका है, सुन तो लीजिए कि राहु किस घर में घुसा है।
Hello, inspector Sunil here.
तेजा को गुंडे किडनैप करके ले गए।
क्या?
Fantastic, fantastic. <laughs> Inspector साहब, ये शुभ कार्य शुभ घड़ी में हुआ है, 9:15 और 9:30 के बीच में। हाँ।
कमीनो, प्रिया का सहारा लेकर तुम लोगों ने मुझे धोखा दिया है, लेकिन तुम्हारा बेटा मेरे हाथों से बच नहीं सकता।
अरे रुक जाओ इंस्पेक्टर, रुक जाओ, तुम तो वाकई बड़े बेवकूफ आदमी हो। हाँ? अरे मेरा बेटा अभी तक सिंगापुर जाने वाले जहाज पर बैठ भी चुका होगा और 5 मिनट के अंदर अंदर वो जहाज यहां से उड़ जाएगा। मेरा बेटा तेजा ये मुल्क हमेशा के लिए छोड़कर चला जाएगा।
चक्कर आ गई ना, होता है जब राहु घुस जाता है तो राहें सुझाई नहीं देती हैं।
हाँ।
Hello, connect me to the airport manager please.
Airport manager speaking.
देखिए, जो जहाज सिंगापुर जाने वाला है उसमें बॉम्ब रखा है।
क्या?
यस, मैं इस शहर का मेयर बोल रहा हूं।
आप कौन बोल रहे हैं?
ओके अकलमंदो।
अरे खड़े खड़े मुंह क्या देख रहे हो? जाओ रोको उसे, एयरपोर्ट तक पहुंचने पाए, जाओ।
एयर इंडिया को ये सूचित करते हुए खेद है कि उनकी उड़ान नंबर AI 105 अब सिंगापुर 2 घंटे देर से जाएगी।
एयर इंडिया की उड़ान नंबर AI 105 अब सिंगापुर जाने के लिए तैयार है। यात्रियों से निवेदन है कि वो इमिग्रेशन और कस्टम कक्ष की ओर पधारें।
पुलिस का हाथ मेयर की अकल से ज्यादा तेज चलता है। चल।
सारे गवाहों और सबूतों की रोशनी में अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि मुलजिम तेजा ने न सिर्फ सुशीला की इज्जत लूटनी चाहिए, बल्कि ऐसे हालात पैदा कर दिए कि उसके पास सिवाय खुदकुशी के और कोई चारा बाकी नहीं रहा। लिहाजा अदालत मुलजिम तेजा को सुशीला की मौत का जिम्मेदार ठहराते हुए उम्र कैद बामुशक्कत की सजा देती है। इसके साथ यह भी साबित हो चुका है कि किशन चंद ने मेयर जैसे जिम्मेदार ओहदे पर रहने के बावजूद एक मुजरिम को बचाने की कोशिश की, अपने ओहदे और पावर का गलत इस्तेमाल किया। कानून की रखवाली करना जिसका फर्ज हो, अगर वही कानून को तोड़े तो उसे ओहदे पर बने रहने का कोई हक नहीं। लिहाजा अदालत मिस्टर किशन चंद को मेयर के ओहदे से हटाने का हुक्म देती है।
रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुयुत्सवः मामकाः पाण्डवाश्चैव किं कुर्वत संजय। दृष्ट्वा पाण्डवानीकं व्यूढं दुर्योधनस्तदा आचार्यमुपसंगम्य राजा वचनं ब्रवीत्। अरे वाह, नई लड़की, तुम्हें भी भगवत गीता के श्लोक आते हैं।
तो क्या <laughs> तुम अकेली पंडिताइन हो?
क्यों जी, शारदा अगर हमारे घर की बहू बन जाए तो कैसा रहेगा?
ख्याल तो बुरा नहीं है। ओहो, अब समझा। तुम दिन भर पैर पसार के बैठी रहो, वो तुम्हारा सारा काम करती रहे और तुम्हारी सेवा करती रहे। तुम ऐसी बहू चाहती हो ना?
नहीं नहीं, ये बात नहीं है। वो तो साक्षात लक्ष्मी है, हमारे घर के लिए बिल्कुल लायक है, इसीलिए मैं उसे अपने घर की बहू बनाना चाहती हूँ।
ये बात तो है।
सुनो सुनो सुनो, छोटे बड़े नई लड़की जल्दी हॉल में आओ।
अरे क्या कर रहे तू?
सब लोग जल्दी से हॉल में हाजिर हो।
क्या बात है नानी अम्मा?
आप बैठो बैठो बैठो।
अरे ज्योति, शोर क्यों मचा रही हो?
आप भी बैठिए, बैठिए ना।
अरे लो भाई, बैठ गए।
सब लोग आ गए?
बेटी, तूने हंगामा क्यों मचाना शुरू कर दिया?
ओफो दादाजी, हमें अपने परिवार की एक जरूरी समस्या हल करनी है।
तू हल करेगी?
हाँ, इसीलिए तो सबको बुलाया है। देखो बड़े, नई लड़की की शादी की उम्र है और तुम्हारी अब तक शादी नहीं हुई, इसलिए अब हम घर के बड़े लोग तुम दोनों की शादी करवाकर अपनी अपनी जिम्मेदारियों से छुट्टी लेना चाहते हैं।
ज्योति, ये कैसी बातें कर रही है?
जो कुछ कह रही है सच कह रही है बेटी। बच्चे तो भगवान का रूप होते हैं, इसलिए हमारे मन का भेद जानकर सबके सामने सच बात कह दी। सुनील बेटे, तुम्हारी क्या राय है?
पिताजी, इतनी नेक और सुशील लड़की अगर मेरी भाभी बन जाए तो इससे ज्यादा मेरे लिए और खुशी की क्या बात हो सकती है।
बेटा रवि, तुम्हारी क्या राय है?
देखो माँ, मैं ये सोचकर शारदा को यहां लाया था कि इसे इस घर में आसरा मिले, लेकिन आप लोग चाहते हैं कि ये घर इसकी ससुराल बन जाए। अगर इसे मंजूर है तो मुझे भी मंजूर है। बोलो शारदा,
ये शायद मेरे पिछले जन्मों के पुण्यों का फल है जो मुझे ऐसा ससुराल मिल रहा है।
बस अब तो निमंत्रण पत्र लिखने की देरी है। स्वस्थ श्री चंद्रभान प्रभो नाम संवत्सरे महामास में अश्विनी नक्षत्र के शुभ लगन में बड़े की शादी नई लड़की से रचाकर उसे इस घर की बहू बनाना है, यही बड़ों का निर्णय है।
अरे वाह, ये लड़की तो तूफान है।
क्या वो वकील उस लड़की से शादी कर रहा?
हाँ साहब, और यही मौका है उन लोगों पर वार करने का, और उनका हथियार है जानकी दास।
जानकी दास? वो जानकी दास?
हाँ साहब, वही जानकी दास। लेकिन मुश्किल यह है कि आजकल वो जेल में है।
हाँ। दुश्मन पर जब मुझे हमला करना होता है तब मैं सूरज को पश्चिम से भी उगा देता हूं।
अरे तुम लोग सीधा हॉल पे जा रही हो और उधर सब लोग मंडप में दुल्हन का इंतजार कर रहे हैं। चलो जल्दी करो।
आइए आइए किशन चंद जी, आइए।
मुबारक हो दीनानाथ जी, मुबारक हो।
शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें शादी पर बुलाया। भाई हम तो समझते थे कि शायद आप हमें शादी पर बुलाएंगे ही नहीं।
किशन चंद जी, हमारे जो मतभेद हैं वो तो घर के बाहर हैं, शादी के साथ उसका क्या लेना देना। हमने तो सोचा था आप खुद ही नहीं आएंगे।
नहीं नहीं, ऐसे कैसे हो सकता है।
चलिए आइए, बड़ी मेहरबानी आप।
हाँ आइए आइए।
ओम गणानां गणपति हवामहे, श्रीनां गणपति हवामहे।
सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरणं त्र्यंबिके गौरी नारायणी।
ठहरो, ये शादी नहीं हो सकती, नहीं हो सकती ये शादी, नहीं हो सकती ये शादी।
चुप हो जाओ। तुम कौन होते हो ये शादी रोकने वाले?
मैं इसका पति हूं।
अगर इस तरह की बकवास की तो मैं तुझे जान से मार डालूंगा।
लो, उल्टा चोर कुतवाल को डांटे। मेरे जेल जाते ही मेरी बीवी को फंसा लिया और रखेल बनाकर अपने घर में रख लिया।
हरामजादे, मैं
हरामजादा वो होता है जो दूसरे की बीवी को फंसाकर शादी करना चाहे। हरामजादा।
दफा हो जाओ यहां से, नहीं तो मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा।
सुनील, जोश में बताओ।
देख रहे हैं आप, देख रहे हैं आप ये अन्याय। ये लोग मुझे जान से मारने की धमकी दे रहे हैं। ये भले मुझे जान से मार दे, लेकिन ये कुंवारी नहीं, विधवा ही कहलाएगी, क्योंकि मैं इसका पति हूं। मैं आप लोगों के सामने हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि मेरा इंसाफ कीजिए, मेरी पत्नी मुझे वापस दिलाइए।
खामोश!
बहुत देर से तुम्हारी अनाप शनाप सुन रहा हूँ। यहाँ हंगामा खड़ा करने की तुम्हें हिम्मत कैसे हुई? किसने तुम्हें इस मंडप में आने का अधिकार दिया?
उस मंगलसूत्र ने मुझे अधिकार दिया जो मैंने इसे पहनाया। उस अग्नि ने मुझे अधिकार दिया जिसको साक्षी मानकर मैंने इसके साथ सात फेरे लगाए। उस सिंदूर ने मुझे अधिकार दिया जो मैंने इसकी मांग में भरा। लेकिन पूछे इससे, इसे इस बात का किसने अधिकार दिया जब मेरे हाथ पांव में हथकड़ी और बेड़ियां लगी हो, ये अपने हाथ पांव में मेहंदी रचा ले? पूछे इससे, ये अधिकार इसे किसने दिया? पूछिए।
इस बात का क्या सबूत है कि जो तुम बकवास कर रहे हो वो सच है?
सबूत, सबूत है, ये तस्वीर है, देखिए, आप भी देखिए, देखिए, आप भी देखिए, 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 सब लोग देखिए।
बेटी, ये सब क्या है?
शारदा, देखा, देखा, और इन तस्वीरों से भी बड़ा सबूत है उसका यहां से भाग जाना। और यह है वो जो कोठे की बूढ़ी तवाइफों की तरह भगाई हुई लड़कियों को पनाह देते हैं।
खामोश! तुम जानते हो तुम किसकी तरफ उंगली उठा रहे हो? अरे इनकी दम की वजह से तो इस शहर का कानून और इंसाफ जिंदा है। दीनानाथ जी, आप खामोश क्यों हैं? क्या क्यों नहीं देते कि ये सब झूठ है, बकवास है? ओ, समझा। तुम्हारी खामोशी का मतलब है कि यहाँ जो भी घिनौना खेल होने वाला था उसमें तुम भी शामिल थे। छी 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 छी, ये तो डूब कर मरने वाली बात है। कहा तो फख्र से कहा करते थे कि मेरे बेटे कानून की दो आंखें। हाँ, अब पता चला कि ये वो आंखें हैं जो दूसरों की बहू बेटियों पर गंदी नजर डालती है। शराब!
जबान को लगाम दो वरना
तुम मुझे तो चुप कर दोगे, लेकिन कल जब सारा शहर तुम्हारे बाप के नाम पर थूकेगा तब क्या करोगे? किस किस का मुंह बंद करोगे तुम? सब यही कहेंगे कि तुम्हारा घर कानून और इंसाफ का मंदिर नहीं, बल्कि एक ऐसा वैश्यालय है जहां कानून और इंसाफ का बलात्कार किया जाता है।
बस करो किशन चंद, जख्मों पर और नमक न छिड़को। दीनानाथ जी, मुझे पूरा विश्वास है आप जानबूझकर कोई गलत काम नहीं कर सकते। बोलिए ना कुछ।
पिताजी,
क्या हुआ? क्या हुआ इन्हें?
पिताजी।
क्या हुआ?